एक नए टॉपिक के साथ Trishul Education में आपका पुनः स्वागत है। मैं हूं विनोद मियाँ। इस टॉपिक में आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूं घटती सीमांत प्रतिस्थापन का नियम, या जिसे सीमांत प्रतिस्थापन की दर भी कहते हैं। घटती सीमांत प्रतिस्थापन की दर क्या कहती है, टेबल पर इसको कैसे दर्शाया जाएगा या इसकी टेबल कैसे बनेगी, उसके बाद इसका रेखा चित्र कैसे बनेगा, और उसके बाद लास्ट में आता है कि घटती सीमांत प्रतिस्थापन का नियम क्यों लागू होता है। तो इसी बात को आगे बढ़ाते हैं और टॉपिक की ओर चलते हैं कि जो घटती सीमांत प्रतिस्थापन का नियम है, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं law of diminishing marginal rate of substitution. तो ये घटती सीमांत प्रतिस्थापन का नियम क्या कहता है, सबसे पहले इसकी किताबी परिभाषा हमें आनी चाहिए, उसके बाद सरल शब्दों में भी हम उसको समझेंगे। तो किताबी परिभाषा क्या कहती है, यहाँ पे लिखी हुई है प्रतिस्थापन की सीमांत दर, जिसे कि सीमांत प्रतिस्थापन दर भी कहते हैं। तो इसकी किताबी परिभाषा है कि जिस दर पर एक वस्तु के स्थान पर दूसरी वस्तु का प्रतिस्थापन किया जाता है उसे प्रतिस्थापन की सीमांत दर कहते हैं। ये किताबी परिभाषा है, इसको ऐसा ही याद करना है क्योंकि परीक्षा में भी इसी प्रकार से लिखा जाएगा और कॉम्पिटिटिव जो एग्जाम है उसमें भी इसी प्रकार से ये पूछा जाएगा। तो ये क्या कह रहा है, इसका सार क्या निकल रहा है कि कोई उपभोक्ता जब दो वस्तुओं का उपभोग करता है, दो वस्तुओं का उपभोग करता है, तो यदि वह एक वस्तु की मात्रा को बढ़ाता है तो उसे दूसरी वस्तु की मात्रा को घटाना पड़ता है। तो एक वस्तु के स्थान पर दूसरी वस्तु की मात्रा का जितना प्रतिस्थापन किया जाता है, जितना वो एक वस्तु के स्थान पर दूसरी वस्तु को लेता है, वही जो दर है उसे कहते हैं सीमांत प्रतिस्थापन दर। अब ये कैसी होती है इसको अभी हम तालिका पे देखेंगे तो बहुत ही आसान भाषा में समझ में आ जाएगा। तो ये वाली डेफिनेशन आपने याद करनी है। तालिका पे जाने से पहले हम जान लेते हैं कि जो यह सीमांत प्रतिस्थापन की दर है यह दो प्रकार की होती है। पहला है नंबर एक, वाई वस्तु के लिए एक्स वस्तु की सीमांत दर या प्रतिस्थापन दर इसे कहते हैं। शॉर्ट में इसको लिखते हैं MRSxy। M for है मार्जिनल रेट, आर फॉर रेट और एस फॉर सब्स्टिट्यूशन। यहाँ पे लिखा हुआ full form marginal rate of substitution, और जिसको शॉर्ट में यहाँ पे लिखा है एम आर एस एक्स और वाई। जो एक्स है वो पहली वस्तु है और वाई जो है वह दूसरी वस्तु है। ये दोनों ही सांकेतिक अक्षर हैं। ओके, तो इस प्रकार से ये तो पहला प्रकार हो गया कि वाई वस्तु के लिए एक्स वस्तु की सीमांत प्रतिस्थापन दर, ये पहला प्रकार है। और दूसरा है एक्स वस्तु के लिए वाई वस्तु की सीमांत प्रतिस्थापन दर। तो इस प्रकार से जो यह प्रतिस्थापन दर है या जिसको हम सीमांत प्रतिस्थापन दर कहते हैं, यह दो प्रकार की होती है। अब वाई वस्तु के लिए एक है और दूसरी है एक्स वस्तु के लिए। अब इसी चीज को हमने अब तालिका पर समझना है, ठीक है, इसको लिख लेंगे, उसके बाद हम तालिका भी समझते हैं इसको। एक, दो, तीन, चार, चार कॉलम इसके लिए तैयार करने हैं। पहले में लिखेंगे संयोग, जिसे इंग्लिश में कहते हैं कॉम्बिनेशन। दूसरा है एक्स वस्तु, अगला है वाई वस्तु, अगला कॉलम है प्रतिस्थापन दर, इसमें लिखा है MRSxy, जिसकी की फुल फॉर्म यहाँ पर लिखी हुई है। तो कोई उपभोक्ता दो वस्तुओं का उपभोग करता है, दो वस्तुओं का, तो दो वस्तुओं का उपभोग किस प्रकार से करता है, यहाँ पे देखिए आपने क्या लिखना है संयोग में, A B C D E F, इस प्रकार से आप लिखेंगे। एक्स वस्तु एक से लेकर छः, छः वस्तुएं वह एक्स की लेता है या छह मात्राएं वह लेता है। किस लिए लेता है? उपभोग करने के लिए, खाने के लिए। और अगला आता है वाई वस्तु, वाई वस्तु की जो मात्राएं लेता है उसको हम लिखेंगे घटते क्रम में कि तीस, पच्चीस, इक्कीस, अठारह, सोलह, पंद्रह, क्योंकि पहले आ रहा है घटती सीमांत प्रतिस्थापन। अभी इसको हम समझेंगे अभी और भी बारीकी में किस प्रकार से कि एक उपभोक्ता जब दो वस्तुओं का उपभोग करता है, उनको खाता है, तो किस प्रकार से वह जब एक वस्तु की मात्रा को बढ़ाता है तो दूसरी वस्तु की मात्रा को उसको घटाना पड़ता है। यहाँ पे देखिए एक कॉम्बिनेशन में नजर डालिए, एक्स की एक वस्तु वह लेता है और वाई की वह तीस वस्तुएं लेता है। ये एक मात्रा वह एक्स की लेता है और वाई की वह तीस मात्राएं लेता है। ठीक है, पहला कॉम्बिनेशन तो ये हो गया कि इन दोनों वस्तुओं का क्या करता है, वह उपभोग करता है। ओके, यहाँ पर सीमांत प्रतिस्थापन दर कुछ नहीं आएगी क्योंकि इससे ऊपर कोई अंक नहीं है। यदि वह दूसरा संयोग बी कॉम्बिनेशन लेता है, उसमें वो क्या करेगा, एक्स वस्तु की एक से बढ़ाकर दो मात्राएं कर देगा, अर्थात एक्स की मात्रा को बढ़ाना शुरू करता है, वो बढ़ाएगा तो उसको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, कि वाई वस्तु की मात्रा को 30 की जगह 25 करना पड़ता, अर्थात घटाना पड़ता है। इसी प्रकार से नजर डालिए कि वो सी कॉम्बिनेशन पर एक्स की मात्रा दो से बढ़ाकर तीन करता है, लेकिन वो वाई वस्तु की मात्रा को 25 से घटाकर उसको 21 करना पड़ता है। तो कहने का अर्थ क्या है कि जैसे जैसे वो एक्स वस्तु की मात्रा को बढ़ाता है, ठीक है, तो उसको वाई वस्तु की मात्रा को घटाना पड़ता है। यदि हम चना दाल के स्थान पर क्या करते हैं कि राजमा की दाल खा लेते हैं, ठीक है, तो इस प्रकार से इस दाल का उस दाल से क्या हो गया, प्रतिस्थापन हो गया। हमने इसकी इसको छोड़कर दूसरी दाल को लेना शुरू कर दिया है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि जैसे जैसे एक्स की मात्राओं को बढ़ा रहा है तो वाई की मात्राओं को घटाना पड़ रहा है, ठीक है। तो आप घटते क्रम में लगाइएंगे। अब प्रतिस्थापन दर कैसे ज्ञात करनी है, ठीक है, कि जिसकी परिभाषा यहाँ दी जा चुकी है कि दो प्रकार की है, ए वाली ए वाली। तो यहाँ पे देखेंगे करना क्या है कि तीस है, देखा तीस में से पच्चीस घटाना है, ओके, यहाँ पे पाँच लिखना है। तीस में से पच्चीस गया पाँच, और दो में से एक गया, ये बीच में अनुपात का चिन्ह लग गया, ये हो गया एक, कि पाँच अनुपात एक की यह दर हो गई। ओके, अगला क्या करना है, तीन में से दो घटाना है, ठीक है, तो तीन में से दो घटा दिया एक, और इधर पच्चीस में से इक्कीस घटा दिया चार, ठीक है। इसी प्रकार से इक्कीस में से अठारह घटा दिया तीन, अठारह में से सोलह घटा दिया दो, सोलह में से पंद्रह गया एक, तो इस प्रकार से पाँच चार तीन दो एक, इस प्रकार से यह क्या घटती सीमांत प्रतिस्थापन दर निकल रही है। अब यहाँ पे देखिए एक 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 क्यों आ रहा है ये, क्यों? जैसे दो में से एक गया एक, थ्री माइनस टू वन, इसी प्रकार से सिक्स माइनस फाइव वन, तो इस प्रकार से पाँच अनुपात एक, चार अनुपात एक, तीन अनुपात एक, इस प्रकार से ये घटती हुई सीमांत प्रतिस्थापन दर निकाली जाएगी। और ये घटती हुई सीमांत प्रतिस्थापन दर क्या बतला रही है, ये बतला रही है कि उपभोक्ता एक्स वस्तु की मात्राओं को जैसे जैसे बढ़ाता है तो उसे वाई वस्तु की मात्राओं को घटाना पड़ता है। ओके, अब आती है बात कि सूत्र के द्वारा समझते हैं पहले हम कि MRSxy, अर्थात पहली हमने नंबर यहाँ पे लिखा हुआ है कि वाई वस्तु के लिए एक्स वस्तु की सीमांत प्रतिस्थापन दर को हम कैसे ज्ञात करेंगे, ये वाला, ठीक है, ये वाला यहाँ पे ये वाला है। तो हमने क्या करना है, एम आर एस इंग्लिश में लिखिए या हिंदी में भी लिख सकते हैं आप, तो ये शॉर्ट में सही रहेगा। ऊपर लिखेंगे delta Y divided by delta X. Delta means होता चेंज, परिवर्तन। डेल्टा जो प्रतीक चिन्ह है ये है परिवर्तन का। परिवर्तन में क्या होता है कि वाई वस्तु की मात्रा बढ़ भी सकती है और घट भी सकती है, परिवर्तन। ऐसे ही डेल्टा का मीनिंग यहाँ भी परिवर्तन है। और एक्स वस्तु की मात्रा में परिवर्तन और इधर वाई वस्तु की मात्रा में परिवर्तन। तो वाई क्या रखेंगे, ऊपर रखेंगे और नीचे क्या रखेंगे, एक्स को रखेंगे। ओके, तो परिवर्तन देखिए, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है पाँच, तो वाई में परिवर्तन पाँच का आया, कहाँ से आया, पहले तीस था, अब ये पच्चीस हो गया, तो तीस में से पच्चीस गया पाँच। ओके जी, ये पाँच आ गया यहाँ पे, ये लिख दिया यहाँ पे वाई की जगह यहाँ पाँच लिख दिया। एक कहाँ से आया, दो में से एक घटा दो तो एक आया। तो इसका जो प्रतिस्थापन दर है वो कैसे निकाली जाएगी, एक का भाग पाँच में देंगे तो एक पंजे पाँच, ये पाँच आ जाएगा। ओके, तो ये तो हमारा जो निकाल रखा है ए बी कॉम्बिनेशन का है, ठीक है, बी कॉम्बिनेशन का है। और सेम इसी प्रकार सी का भी निकाला जाएगा अलग, डी का भी निकाला जाएगा, ई का भी निकाला जाएगा, एफ का निकाला जाएगा, लेकिन वाई वस्तु के लिए फॉर्मूला यही चलेगा। ओके, अब बात करते हैं दूसरा ये वाला कि एक्स वस्तु के लिए वाई वस्तु की सीमांत प्रतिस्थापन दर कैसे निकाली जाएगी। तो इसके लिए क्या है, क्योंकि हमने यहाँ एक्स नीचे रखा था, अब एक्स ऊपर आ जाएगा, delta x divided by delta y. तो इसी को हम ले ले ये वाला कॉम्बिनेशन, बी वाला कॉम्बिनेशन। तो जब हमारा क्या हो गया, परिवर्तन एक्स में है, तो एक्स में कितना परिवर्तन है, दो में से एक घटा दो तो एक ऊपर आएगा, ठीक है। और वाई वाला डेल्टा वाई में कितना परिवर्तन हुआ है, तीस में से पच्चीस घटा दीजिए पाँच, ये डिवाइडेड बाई में आ जाएगा, तो वन डिवाइडेड बाई फाइव। अब पाँच का भाग एक में देंगे तो कितना आएगा, जीरो पॉइंट टू। ओके, तो इस प्रकार से यह जो आ गई, यह किसकी प्रतिस्थापन दर आ गई, ये एक्स की आ गई और पहली वाली वाई की आ गई। तो इसी प्रकार से ये पहले कॉम्बिनेशन का है, तो इस प्रकार से दोनों को आप प्रत्येक जो कॉम्बिनेशन है उसको अलग-अलग ज्ञात कर सकते हैं, इस फॉर्मूले को याद रखना है। ओके, तो यहाँ तक तो हमारी बात क्लियर हो गई कि टेबल पर भी और यहाँ पर सूत्र में भी। टेबल के बाद अब हम सीमांत प्रतिस्थापन दर को रेखा चित्र की सहायता से समझेंगे। अब रेखा चित्र कैसे बनेगा, इसके लिए हमें डायग्राम बनाना पड़ेगा और डायग्राम बनाने के लिए हमें दो अक्षों की जरूरत पड़ेगी। इस प्रकार से आप एक खड़ी लाइन और एक पड़ी लाइन पटरी की सहायता से खींच लेंगे। ये वाला हमारा एक्स अक्ष होगा और ये हमारा वाई अक्ष होगा। अब जो हमारा ये एक्स अक्ष है, जो पड़ी रेखा है, इस पे हमने एक्स वस्तु की मात्रा को दर्शाना है एक से लेकर और छः तक। तो इसलिए इसको एक दो तीन चार पाँच छः, छः बराबर भागों में पटरी की सहायता से या स्केल की सहायता से बांट लेंगे। अब हमने इसके बाद वाई वस्तु को दिखाना है, इसकी मात्रा को दिखाना। अधिकतम मात्रा कितनी है? थर्टी। न्यूनतम कितनी है? मिनिमम फिफ्टीन। तो फिफ्टीन और थर्टी के बीच हमारा पैमाना बनेगा। पैमाना नीचे होगा, लेकिन इसमें हमने फिफ्टीन लेना है, सिक्सटीन लेना है, एटीन, ट्वेंटी one, twenty five, thirty को लेना है। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे कि चार, चार दो आठ, चार तीन बारह, चार चौक सोलह, चार पाँच बीस, चार छः चौबीस, चार सत्तर आठ, चार दो बत्तीस, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो आठ इस रेखा के बराबर भाग कर लेंगे। तो इस प्रकार से एक जो भाग होगा वह फोर को दिखाएगा, फिर अगला एट को दिखाएगा। और इसको हम छोटा करते हैं तो यहाँ पर ये दो हो जाएगा, फिर ये भी इसको आधा बांटेगा, आधा बांटेगा, आधा बांटेगा, आधा, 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 इस प्रकार से अट्ठाईस और दो तीस। ओके, इतना काम आपने रेखा चित्र बनाने के लिए इस टेबल की सहायता से करना है। अब नाव क्या होगा, अब हमारा एक, यहाँ पर हमारा एक है और एक के सामने कितना है, थर्टी है। ठीक है जी, तो यहाँ पर ये आ जाएगा, यहाँ पर थर्टी और यहाँ पर हमारा इसको नीचे ले लेंगे। ओके, एक पॉइंट तो हमारा यहाँ पर हो गया क्योंकि थर्टी है। Twenty eight plus two is equal to thirty. Okay, के बाद हमने दूसरे पे नज़र डालना है कि बी कॉम्बिनेशन पे, अर्थात एक्स वस्तु की दो मात्राएं और इसकी पच्चीस मात्राएं क्या करता है, वह उपभोग करता है बी कॉम्बिनेशन पे। तो दो तो ये हमारा यहाँ पर है और अगला आ जाता है पच्चीस, तो पच्चीस के ऊपर यहाँ पे क्योंकि चौबीस और चार का अंतर है तो यहाँ पे दो कर दिया, तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा कितना, पच्चीस, इसको नीचे मिला देंगे, एक पॉइंट ये हो गया। ठीक है जी। अब सी है, तीन के सामने कितना है, इक्कीस, तो हमारा तीन तो ये है और इक्कीस कहाँ पे आ जाएगा, हमारा बीस यहाँ पे है और थोड़ा सा इसके आगे जाएंगे और हमारा यहाँ पे आ जाएगा इक्कीस, यहाँ पे भी एक पॉइंट लगा लो जहाँ पे दोनों रेखाएं मिल रही हैं। उसके बाद डी के सामने चार के सामने कितना है, अट्ठारह, तो चार ये है, अट्ठारह कहाँ पे आ जाएगा, ये सोलह और सोलह और दो यहाँ पे हमारा अट्ठारह आने वाला है। ठीक है जी, और यहाँ पर इसको मिला दीजिए, एक पॉइंट ये हो गया। ये है फाइव और फाइव के सामने कितना है, सोलह, तो ये हमारा फाइव है और यहाँ पर हमारा सोलह आ गया, बिल्कुल काफ़ी नज़दीक है। ठीक है, इसको यहाँ नीचे मिला दीजिए, एक पॉइंट ये हो गया। और लास्ट है सिक्स के सामने फिफ्टीन, ये हमारा सिक्स है और फिफ्टीन कहाँ पे आ जाएगा हमारा, क्योंकि ये हमारा कितना है, सोलह है, तो सोलह से नीचे थोड़ा सा नीचे हमारा आ जाएगा फिफ्टीन, तो इस प्रकार से हमारा यहाँ पे फिफ्टीन आ जाएगा। ओके, एक दो थ्री फोर फाइव सिक्स। अब क्या करना है, एक दो तीन चार पाँच छः, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, ये कंप्लीट हो गए हमारे। ओके, अब क्या करना है, इन पॉइंट्स को हमने इस प्रकार से मिलाते हुए चले जाना है और इस पे लिखना है आईसी। आईसी का मीनिंग होता है इंडिफरेंस कर्व या अनधिमान वक्र। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये हमारा क्या बन गया, ये तो इंडिफरेंस कर्व बन गया, लेकिन हमने इस पे दिखाना क्या है, घटती हुई सीमांत प्रतिस्थापन दर, क्योंकि जो अनधिमान वक्र विश्लेषण है वह घटती हुई सीमांत प्रतिस्थापन दर पर आधारित है। ओके, क्यों कि यदि, क्योंकि अंकों में ज़्यादा समझ में आएगा रेखा चित्र की तुलना में, क्योंकि यदि उपभोक्ता एक वस्तु के स्थान पर एक्स की दो मात्राएं लेता है तो उसको तीस के घटाकर पच्चीस करना पड़ता है, पाँच घटाना पड़ता है। तो इधर इसको बढ़ा रहा है, अंकों पे नजर डालिए, और इधर अंक घट रहे हैं, तो यही सीमांत प्रतिस्थापन दर है। अब यहाँ पे नजर डालिए, सीमांत प्रतिस्थापन दर के लिए अब हम यहाँ पर यहाँ से और यहाँ तक इस त्रिभुज पे नजर डालनी है। ओके जी, उसके बाद यहाँ पर, उसके बाद यहाँ पर, ओके, उसके बाद यहाँ पर सारा दिखा देते हैं इस प्रकार से। देखिए यहाँ पे लिख दिया मैंने एम, ठीक है, और यहाँ पे ये हमारा हो गया एन, और यहाँ पे लिख दिया ओ, और यहाँ पे आ गया पी, और यहाँ पे आ गया क्यू, यहाँ पे आ गया आर, यहाँ पे आ गया एस, यहाँ पे आ गया टी, यहाँ पे आ गया यू, और यहाँ पे आ गया वी, और यहाँ पे आ गया एक्स। तो इस प्रकार से देखिए, इस प्रकार से ये बन जाएगा आराम से, इस प्रकार से देखिए। और यहाँ पे तो इस प्रकार से देख रहे हैं हम कि यहाँ से उतरा ये नीचे, फिर नीचे उतर रहा है, ठीक है, फिर नीचे उतर रहा, नीचे उतर रहा है। तो इसमें क्या दिखाई जा रहा है, मात्राएं घट रही हैं और इधर एक्स की मात्राएं बढ़ रही है जो उधर दिखा रहा है। तो यहाँ पे देखते हैं सबसे पहले, जैसे एम से लेकर एन, एम से लेकर और जो एन है ये क्या है, वाई वस्तु की मात्रा है। ओके, वो इतना घटाता है तो एन से लेकर ओ तक क्या करता है, एक्स की मात्रा को बढ़ाता है, इस प्रकार से लिखा जाएगा। और इसके आगे लगा देंगे ग्रेटर देन। अब ग्रेटर देन में क्या होगा, फिर ओ से लेकर पी तक वो क्या करता है, वाई की मात्रा को घटाता है। O P divided by P Q, P Q. उसके बाद क्या करता है, क्यू से लेकर आर तक, अर्थात क्यू से लेकर और आर तक क्या करता है, वो वाई वस्तु की मात्रा को घटाता है और आर से लेकर एस तक एक्स वस्तु की मात्रा को बढ़ाता है। ठीक है, तो इससे बड़ा ये होगा, इससे बड़ा ये होगा, अब इससे बड़ा और आगे लिख लेते हैं क्योंकि हम क्यू आर और आर एस तक तो पहुंच चुके हैं। अब हमारा आ जाएगा एस से लेकर T, S T divided by T U, T U. फिर आगे क्या होता है, इससे बड़ा कौन होगा, जैसे ये आ गया हमारा, तो यू से लेकर वी, ये हमारा यू और ये हमारा हो गया वी डिवाइडेड बाय वी और ये हमारा एक्स, ये हमारा एक्स। तो इस प्रकार से देखिए सीमांत प्रतिस्थापन दर क्या हो रही, घट रही है। ठीक है, लगातार ये छोटा है, फिर ये बड़ा है, फिर ये बड़ा है, फिर ये और बड़ा है और ये और बड़ा है। तो इस प्रकार से यदि वह एम से लेकर एन तक क्या करता है, वाई वस्तु की मात्रा को घटाता है, तो एन से लेकर ओ पी तक उसे क्या करना पड़ता है, या यहाँ से लेकर यहाँ तक उसे एक्स वस्तु की मात्रा को बढ़ाना पड़ता है। इसी प्रकार से यदि वो दो से लेकर तीन मात्राएं एक्स वस्तु की बढ़ाता है तो उसे क्या करना पड़ेगा, उसको फिर इसमें कटौती करनी पड़ेगी या नीचे आना पड़ेगा। तो जो मैं पहले आपको रेखा चित्र में बताया, जिस प्रकार से हमने ये रेखा चित्र बनाया, तो इस प्रकार से ए ए ए ए ए ए इस प्रकार से ये नीचे की तरफ घटती हुई सीमांत प्रतिस्थापन दर है, जो ये बतला रहा है कि जैसे जैसे उपभोक्ता एक्स वस्तु की मात्राओं को बढ़ा रहा है तो उसे वाई वस्तु की मात्रा को घटाना पड़ रहा है। कहाँ तक, यहाँ तक, पंद्रह तक और छह तक वह एक्स वस्तु की मात्रा को बढ़ा रहा है। तो इस प्रकार से ये हमारे स्टेप बन गए इस प्रकार से। तो इस प्रकार से आप इसको बना लेंगे। लेकिन यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, चाहे एम है, ओ है, क्यू है, एस है, यू है, एक्स है, चाहे कोई भी पॉइंट है इंडिफरेंस कर्व पर, सभी बिंदुओं पर उपभोक्ताओं को या उपभोक्ता को समान संतोष मिलता है। चाहे यहाँ पर वह क्या कर रहा है, एक कॉम्बिनेशन पर एक्स की एक और तीस मात्राएं वाई की ले रहा है तो बराबर संतुष्टि। चाहे वो यहाँ पर छः पर।
और पंद्रह अर्थात छः इसकी एक्स की और पंद्रह वाई की ले रहा है, समान संतुष्टि। तो इस प्रकार से चाहे यहाँ पर है और चाहे यहाँ पर है, चाहे यहाँ पर, किसी भी पॉइंट पे यदि उसको बोलेंगे यहाँ पे समान संतुष्टि, यहाँ पे चेक करेंगे समान संतुष्टि। तो इस प्रकार से रेखा चित्र आप जो बनाएंगे इस प्रकार से बनेगा। किसका? प्रतिस्थापन की सीमांत दर या घटती सीमांत प्रतिस्थापन का नियम, और तभी जाके इस प्रकार से ये कर्व डाउन को ओर जा रहा है। और उसके बाद आप इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं। जैसे अब अगली बात आती है कि घटती सीमांत प्रतिस्थापन का नियम लागू क्यों होता है, वे कौन से कारण हैं जिसके कारण यह नियम लागू होता है। तो लागू होने के इसके जो कारण हैं, पहला कारण है देखिए कि वस्तुओं का पूर्ण प्रतिस्थापन न होना। अर्थात हम बात कर रहे हैं एक एक्स वस्तु है और दूसरी वाई वस्तु है, तो व्यक्ति एक्स वस्तु की मात्रा को बढ़ा रहा है, ठीक है, तो वाई वस्तु की मात्रा को घटा रहा है। तो ऐसा प्रतिस्थापन क्यों करना पड़ रहा है उसको कि एक को घटा रहा है और दूसरे को बढ़ा रहा है? वो इसलिए हो रहा है कि वस्तुओं का पूर्ण प्रतिस्थापन न हो, अर्थात एक्स और वाई वस्तु जो हैं वो एक दूसरे की पूर्ण प्रतिस्थापन नहीं है। यदि प्रतिस्थापन पूर्ण प्रतिस्थापन होती तो फिर तो एक ही वस्तु से काम चल जाता, एक्स वस्तु से ही काम चल जाता और वाई वस्तु लेने की जरूरत ही नहीं पड़ती, या वाई वस्तु लेने की जरूरत पड़ती फिर एक्स वस्तु को लेने की जरूरत ही नहीं पड़ती। माना कि एक वस्तु है आम और एक है केला, ठीक है, तो दोनों खाने वाले फल हैं, लेकिन व्यक्ति क्या कर रहा है कि एक दूसरे के पूर्ण प्रतिस्थापन नहीं है, दोनों के टेस्ट में अंतर है। तो यदि व्यक्ति क्या करता है, केले की मात्रा को घटाता है तो सेब की मात्रा को बढ़ाता है, ओके। और यदि दोनों के अंदर टेस्ट एक ही जैसा होता तो फिर तो एक ही फल से काम चल जाता। तो इसलिए वस्तुएं जब पूर्ण प्रतिस्थापन नहीं होती हैं तो इस कारण से यह नियम लागू होता है कि एक वस्तु की मात्रा को घटाना पड़ता है और दूसरी वस्तु की मात्रा को बढ़ाना पड़ता है। दूसरा जो कारण है कि यह नियम क्यों लागू होता है कि एक वस्तु को बढ़ाने के स्थान पर दूसरे का महत्व कम होना। अर्थात जब उपभोक्ता एक वस्तु को क्या कर रहा है, बढ़ा रहा है, माना वाई वस्तु को वह घटा रहा है और एक्स को बढ़ा रहा है, तो इसका मीनिंग हो गया कि एक्स वस्तु का महत्व उसके लिए ज़्यादा है, वो ज़्यादा उसको लेना चाहता है और वाई वस्तु को वह कम लेना चाहता है। तो उसकी दृष्टि में क्या है कि वाई वस्तु कम महत्वपूर्ण है जबकि एक्स वस्तु उसके लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ओके। तो इसलिए भी वो क्या करता है कि एक वस्तु के स्थान पर दूसरी वस्तु का प्रतिस्थापन करता है। नेक्स्ट आता है तीसरे नंबर पर, समय विशेष पर एक ही आवश्यकता को पूरा किया जा सकता है, क्योंकि मनुष्य की आवश्यकताएं तो ढेर सारी हैं, सारी आवश्यकताओं को तो व्यक्ति जिंदगी भर ही पूरा नहीं कर सकता है, ठीक है, करोड़ों जन्म ले ले तब भी पूरा नहीं कर सकता है। तो इसलिए सब किसी समय विशेष पर वह कुछ आवश्यकताओं को एक आवश्यकता विशेष को ही पूरा कर सकता है, क्योंकि उसके पास साधन कम है। ओके, इसलिए घटती सीमांत प्रतिस्थापन का नियम लागू होता है। नेक्स्ट है, एक वस्तु का उपभोग बढ़ाने पर दूसरी वस्तु की संतुष्ट करने की शक्ति में वृद्धि नहीं होती। अभी क्या कह रहा है कि जैसे एक्स वस्तु की मात्रा को बढ़ा रहा है, क्या कह रहा है कि एक्स वस्तु की मात्रा को बढ़ा रहा था, एक वस्तु की उपभोग बढ़ाने पर दूसरी जो वस्तु है वाई वस्तु की संतुष्ट करने की शक्ति में वृद्धि नहीं होती है। कि एक वस्तु की मात्रा उसने बढ़ा दी, ओके, और दूसरी वस्तु की शक्ति में क्या हो, वृद्धि हो जाए, बढ़ोतरी हो जाए, ऐसा संभव नहीं है।